Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, बहुत ही खास होने वाली है और बहुत मज़ा आएगा इस वीडियो में। आजकल ना हमारे यूट्यूब पे आपको पता होगा, पहले एक बार टिकटॉक और यूट्यूब के बीच में लड़ाई हुई थी कि टिकटॉक अच्छा है कि यूट्यूब अच्छा है, ठीक है। और उसको बहुत सारे लोगों ने देखा, सबने अपने अपने मज़े लिए, सबने अपने हाथ सेके उसके अंदर। अभी एक नया चीज़ चालू हुआ है यूट्यूब पे और ये है honest youtuber tag, ठीक है। ये है honest youtuber tag, मतलब भैया मैं ही सबसे शरीफ हूँ, मैं ही सबसे अच्छा हूँ और बाकी सारे तो सब साले चोर है, उनकी किस्मत अच्छी है तभी उनका चल रहा है। भैया मैं तो सताया हुआ हूँ, मेरे वीडियोस कोई नहीं देखता, मतलब जैसे अंडररेटेड, मैं ही सबसे अंडररेटेड हूँ, सताया हूँ। आप इनके वीडियो देखोगे ना जाके तो आपको ऐसा लगेगा यार सच्ची में यार ये बंदा सच्ची में इतना अंडररेटेड है, इतना अच्छा अच्छा काम कर रहा है और इसके वीडियोस पे तो कोई व्यूज़ ही नहीं आते। और बाकी सारे वीडियोस देखिए, मतलब इतना अच्छा अच्छा काम कर रहे हैं, कुछ भी मतलब ऐसा, और उनको लाखों व्यूज़ आ रहे हैं, मिलियन व्यूज़ आ रहे हैं। तो इस बेचारे ने क्या पाप कर दिया यार, इसके वीडियो को देखना चाहिए, यही करना चाहिए। तो बस आजकल ये चल रहा है वीडियो में, सब अपना अपना बता रहे हैं। अच्छा, मैंने मैंने भी जाके एक वीडियो देखा, मुझे बहुत अच्छा लगा, मतलब वीडियो मुझे बहुत अच्छा लगा। I was I was so inspired video देख के मुझे लगा यार क्या बातें हैं, मतलब सही अच्छी बातें हैं। तो मैं सोचा क्यों ना मैं भी इस पर एक वीडियो बनाऊं और कुछ अपनी बातें रखूं इन टॉपिक के ऊपर, ठीक है। और हो सकता है शायद आपको मेरी बात समझ में भी आए, ठीक है। अच्छा, मैंने एक बंदे को बोलते हुए सुना कि एक औरत है जो कुत्ते पालती है अपने घर में और उसके व्लॉग बनते हैं और कोई मतलब उसमें कंटेंट नहीं है, आप जाके उनके ब्लॉग को देखिए और बस पाँच दस मिनट का वीडियो बनाएगी, कुत्तों के साथ खेलेगी और आपको सिर्फ बता के वीडियो बंद कर देगी और उसके वीडियो पे मिलियन व्यूज़ आते हैं। और मैं यहाँ पे इतना अच्छा अच्छा चीज़ लोगों को बता रहा हूँ, लोगों को सिखा रहा हूँ, मेरे पे तो भैया सौ दो सौ ही व्यूज़ आते हैं इतना अच्छा कंटेंट देने के बाद। तो मेरी क्या गलती? सही बात है भाई, आपकी क्या गलती, आप बहुत अच्छा कंटेंट दे रहे हैं सर, लेकिन आपने पहले ये देखा है कि जिसकी बात आप कर रहे हैं वो कितनी फेमस डांसर हैं, ठीक है। आपने देखा उन्होंने कितना ज़िंदगी में अपना टाइम डांसिंग को दिया, लोग उनको इतना पसंद करते हैं। तो आज अगर वो अपना एक छोटा मोटा ब्लॉग भी बनाती हैं, लोग उसको पसंद करते हैं। उसने उसके पीछे कितनी मेहनत की आपने वो देखी। आपको जुम्मा चुम्मा यूट्यूब पे आए हुए यार एक महीना हुआ है, दो महीना हुआ है और आप ये सब वीडियो बना रहे हो। आपने क्या मेहनत की है कि मतलब आपको उतना सक्सेस मिले, ज़रा एक बार वो भी सोचिए, ठीक है। बस सिर्फ बोलना है और अपने आप को ये दिखाना है कि भैया मैं सबसे अंडररेटेड हूँ, ये कौन सी बात हो गई, ठीक है। और उसको व्यूज़ आ रहे हैं भाई, लोग उसको देख रहे हैं तो कुछ बात होगी, ठीक है, देख रहे हैं तो यार, ठीक है। आपको क्यों तकलीफ हो रही है उसके अंदर? क्योंकि आपको पैसा नहीं बन रहा है इसलिए आपको तकलीफ हो रही है।
ये कोई बात नहीं हुई। अच्छा यूट्यूब पे, अच्छा ये तो मैं भी बोल सकता हूँ, मतलब देखो आज मुझे ना यूट्यूब पे करीब करीब एक डेढ़ साल हो गए काम करते हुए, मैंने इतने बेहतरीन कंटेंट दिए हैं यूट्यूब पे, आप जाके मेरे वीडियोस को देखिए कितने व्यूज़ आते हैं मेरे यार, मतलब 500, 1000, 2000, किसी किसी में 8000, 10000, बस यही मेरे व्यूज़ आते हैं। तो मैं भी बोल सकता हूँ I am the underrated, लेकिन कभी मैंने आज तक आपको ऐसा बोला नहीं बोला। क्यों? बिकॉज मुझे मालूम है जो हम मेहनत करेंगे हमको वही मिलेगा, जो हमने मेहनत नहीं की उसका फल आपको नहीं मिलेगा। ऊपर वाला ना कभी किसी के साथ नाइंसाफ़ी नहीं करता, वो सब देखता है यार। हाँ थोड़ा आगे पीछे ऊपर नीचे लेट वेट में करता है, लेकिन सब देखता सब है, आपको बराबर हक मिलता है यार। आपने मेहनत ही नहीं की। अच्छा देखिए यूट्यूब क्या बोलता है, आप लोग को बता दूं यूट्यूब क्या बोलता है। यूट्यूब बोलता है भाई आप हमारे में वीडियो पोस्ट कीजिए, अगर आप रेगुलर वीडियो पोस्ट करेंगे ना तो मैं पब्लिक को बार बार दिखाऊंगा। अगर आप एक दो वीडियो डालोगे हफ्ते के अंदर तो मैं आपको नहीं दिखाऊंगा, पब्लिक को उतना ज़्यादा रीच नहीं जाएगा। अब मैं अपनी बात करूं तो भाई देखो मैं स्टॉक मार्केट में काम करने वाला आदमी हूं, मेरे बीवी बच्चे हैं, मेरा परिवार है, मेरे क्लासेस चलते हैं, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं आके हर दिन एक वीडियो बनाऊं, ठीक है। I am not a basic YouTuber, I am a stock market trader, ठीक है, जो लोगों को सिखाता है। तो मेरे पास उतने टाइम नहीं है, मैं हफ्ते में एक वीडियो ला पाता हूं आप लोगों के लिए, एक हफ्ते में एक वीडियो, ठीक है। तो इसलिए मेरा यूट्यूब प्रमोट नहीं करता, इसमें मुझे बुरा मानने की क्या ज़रूरत है। अच्छा जब मैं प्रमोट की बात करता हूं तो यूट्यूब क्या करता है कि बोलता है आप दूसरे तरीके से प्रमोट कीजिए, ठीक है, आप दूसरे तरीके से प्रमोट कीजिए। अच्छा इस बात को मैं थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूंगा। आप मान लेते हैं आपने एक दुकान खोली है अपने गांव के अंदर, और गांव में आपने बहुत अच्छी दुकान खोली है, आप बहुत अच्छे आदमी हैं, आपने दुकान खोली है, लेकिन आपको कितने लोग जानते हैं? उतने ही गांव के लोग जानते हैं जिस गांव में आप रहते हैं, बाकी लोग तो नहीं जानते आपको। अब बाकी लोग को मालूम पड़ेगा माउथ पब्लिसिटी से, जब इधर से आदमी कोई दूसरी जगह जाएगा तो बात करेगा, बट कितना रीच हो जाएगा आपका। तो लोग प्रमोट करते हैं, अपने एड्स बनाते हैं, हर जगह छपवाते हैं, पेपर में डलवाते हैं। सेम चीज़ यूट्यूब पे भी होता है। यूट्यूब के अंदर भी आप अपने आप को प्रमोट कर सकते हैं और यूट्यूब ही प्रमोट करता है आपको, यानी कि एक गूगल एडसेंस बोल के चीज़ होती है, ठीक है, गूगल एडसेंस, गूगल एडसेंस ही आपको प्रमोट करता है, आपको उसको पैसे देने पड़ते हैं। और आपको पता है हमारे देश में सबसे अच्छी चीज़ क्या है, एज एज ए व्यूअर। अच्छा मान लेते हैं मैं व्यूअर हूँ, तो मुझे सबसे अच्छा क्या लगता है, मैं उसके ही वीडियोस देखूंगा जिसमें सबसे ज़्यादा व्यूज़ आए होंगे। सही बोल रहा हूँ? आप भी तो वही देखते हो ना जिसमें सबसे ज़्यादा व्यूज़ रहते हैं ना, उनके लोग वीडियोस देखते हैं, इसके सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं लोग उन, ये सब खरीदे जाते हैं भैया, ये सब खरीदे जाते हैं। तो ये इलीगल नहीं है, लीगल है, आप भी पैसे पे करो। तो गूगल एडसेंस के अंदर जाके आप पैसे दीजिए, आप देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, आप जाके वहाँ पे पैसे पे कीजिए और एक व्यूज़ का आपको 10 पैसा पे करना है। क्या प्रॉब्लम है यार?
आप ऐसे एक वीडियो बनाइए, वीडियो बना के आप मान लो पचास हज़ार रुपये आपने गूगल एडसेंस को दिया, प्रमोट प्रमोट करना तो पैसे भी खर्च करने पड़ेंगे, आपने दिए, आपको उस पर करीब करीब पाँच मिलियन दस मिलियन का व्यू आ जाएगा, ठीक है। एक बार लोगों ने देख लिया, अब एक बार आपका वीडियो देख लिया ना तो यूट्यूब का जो सर्च इंजन है वो कुछ ऐसा है कि अगर आपने किसी का वीडियो देखा तो अगली बार वो आपको बार बार उसी का वीडियो दिखाएगा। आपने महसूस किया होगा ऐसा, बार बार दिखाएगा। तो अगर आपने एक वीडियो में पैसे खर्च कर दिए तो आपको अगली बार से मतलब आपके सारे वीडियो पे आप समझिए लोग आपको पहचान गए, लोग आपको देखेंगे। अब आपने अपने आप को प्रमोट ही नहीं किया तो पब्लिक को कैसे मालूम पड़ेगा यार। अब जैसे मैंने कभी अपने आप को प्रमोट नहीं किया, इसमें मेरी गलती है? हाँ मेरी ही गलती है, किसी और की गलती नहीं है। क्यों गाली दे रहे हो दूसरे को? अच्छा एक और बहुत बहुत अजीब सा तरीका, अच्छा मान लो मैं रातों रात अपने आप को फेमस करना चाहता हूं तो मुझे क्या करना चाहिए? आप बताइए मुझे क्या करना चाहिए? रातों रात मुझे फेमस होना है तो मुझे क्या करना चाहिए? आप ना मोदी को गाली देना शुरू कर दो। एक तरीका बता रहा हूं मैं आपको, आप मोदी जी को गाली देना शुरू कर दो। आप खड़े होकर मोदी जी को गाली दीजिए, तीन चार दिन आप गाली देंगे, आप देखिए पूरे मीडिया वाले आके आपको कवर करेंगे, आपका फोटो लग जाएगा, हर न्यूज़ में आएगा, आप रातों रात मतलब सब पब्लिक आपका नाम जान जाएगी कि ये बंदा है जिसने इसमें कुछ दम है, ये बंदा कुछ बोल रहा है, ठीक है। आप चाहे कुछ भी हो, फिसद्दी हो, कुछ भी हो, आपने अपने आप को प्रमोट कर लिया। सेम चीज़ है यूट्यूब के अंदर भी, लोग आते हैं करीब करीब एक साल दो साल हो गए काम करते करते, व्यूज़ नहीं आए, तो उन लोग क्या करते हैं, एक जो बड़ा यूट्यूबर है उनके सेक्टर का, सेक्टर इन सेंस जिस सेगमेंट के वीडियोस वो बनाते हैं, जैसे आप पकड़ लीजिए सी एन बी सी के किसी को पकड़ लीजिए, सुनील मिगलानी जी को पकड़ लीजिए, आप नितिन भाटिया को पकड़ लीजिए, किसी और को पकड़ लीजिए, आप उनको गाली देना शुरू कर दो, आप गाली देना गाली देना शुरू कर दो, इन लोग ये हैं, इन लोग चोर हैं, साले ये करते हैं वो करते हैं, तो आपको ना ऑटोमेटिकली व्यूज मिल जाएंगे। और बहुत सारे दुखी आत्मा जो टूटे हुए लोग हैं, जो हारे हुए लोग हैं, वो आपको फॉलो करना स्टार्ट कर देंगे। अब ये सारे लोग क्या करते हैं, आप उसके बाद आप बोलोगे भैया आप एक काम करो, उनको गाली दो, आप खुद से कुछ नहीं करोगे। आप याद रखिएगा, नेता जो होता है ना, एक जो अच्छा नेता होता है राजनीति में, वो खुद से कोई क्राइम नहीं करता है, वो अपने नीचे के चेले चपाटे जो होते हैं ना उनसे क्राइम करवाता है। तो ये जो आजकल की जो नए जो नया पद्धति आया है वो यही है कि आप अपने को बोलोगे भैया मैं आपकी मदद कर रहा हूं, आप किसी की मदद नहीं कर रहे हो यार, आप लोगों को गुमराह कर रहे हो, उनसे सारे गलत काम करवा रहे हो, ठीक है। और ये काम ये क्या कर रहे हो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। यूट्यूब में अपने आप को बड़ा दिखाने के लिए, अपने आप को अच्छा दिखाने के लिए आप लोगों की बेइज्जती कर रहे हो। अच्छा मैं आपसे एक चीज़ पूछता हूं, आप सोचिए, ईमानदारी से सोचिएगा, अगर आपने कभी किसी वीडियो में किसी आदमी की तारीफ की है? अच्छा इस पूरे यूट्यूब में जिस सेगमेंट में आप वीडियो बना रहे हैं, ठीक है, कोई अच्छा यूट्यूबर नहीं है क्या?
आपके अलावा कोई और नहीं था क्या? कोई भी नहीं है। आप कभी किसी की तारीफ नहीं करोगे, कभी नहीं बोलोगे कि भाई ये आदमी अच्छा है। हाँ, बुराई आपसे करवा लो, जितनी मन है बुराई करवा लो। और हम जो व्यूअर्स है ना, हमको बुराई ही सुननी है, पता नहीं क्यों। अगर आप किसी की अच्छाई कर दो ना, आप बोल दो यार मतलब वो बंदा जो है वो काफ़ी अच्छे वीडियोस बनाता है, मुझे अच्छा लगता है उसका वीडियोस, और आप उससे सीखिए, तो पब्लिक क्या कमेंट करेगी पता है आपको? मैं आपको बताऊँ पब्लिक क्या कमेंट करेगी, अच्छा उसने इसको पैसे दिए होंगे अपने बारे में बोलने के लिए। हद है यार, मतलब आप बुराई करो तो ठीक, किसी की अच्छाई कर दो तो खराब, और अच्छाई कोई करेगा नहीं। तो यार जब तुम अच्छा नहीं कर सकते किसी का, किसी के बारे में अच्छा नहीं बोल सकते, बुरा क्यों बोलते हो यार? कोई मतलब है बोलने का? आप अपना मेहनत कीजिए, पब्लिक बेवकूफ नहीं है। आप जिसको बेवकूफ समझ रहे हो ना, वो बेवकूफ नहीं है सर, वो सब जानती है, पब्लिक को सब पता है। ये पब्लिक है, ये आपको ऊपर से लेके नीचे तक जानती है आप क्या कर रहे हो। बट अगर वो आपको फॉलो कर रही है, अपने फायदे के लिए फॉलो कर रही है। हर आदमी अपने फायदे के लिए कर रहा है। जो बोल, अभी जैसे मान लो मैं यूट्यूबर हूँ, भाई मैं यूट्यूब पे क्यों काम कर रहा हूँ? मैं पागल हो गया हूँ, मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, भाई मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि लोग देखें, मेरे को उससे स्पॉन्सरशिप आए, मुझे पैसे मिले, तभी तो हम यूट्यूब पे काम करते हैं। कौन सा आदमी यूट्यूब पे ऐसे ही काम करता है? कोई नहीं करता यार, तो वो सिर्फ फेंकने वाली बात है, सिर्फ फेंकने वाली बात है। आप अपने ऑफिस जाते हो, भाई क्यों जाते हो ऑफिस? आपको ऑफिस से प्यार है क्या? आपको उस कंपनी से प्यार है क्या? नहीं, आपको सैलरी से प्यार है सर। आपको सैलरी चाहिए, आपको अपने परिवार का देखना है। जो ये बोलता है नहीं मैं तो कंपनी के लिए काम करने आ रहा हूं, मैं कंपनी से बहुत प्यार करता हूं, सारा दुनिया में सबसे बड़ा झूठा है। हाँ, अब हम Moneylogy के अंदर, Moneylogy में हमारा जो बेसिक प्रिंसिपल है वो ये है कि भाई मैं पैसे कमाना चाहता हूं, मैं पैसे कमाने आया हूं, बट मैं इस बात का ध्यान रखता हूं Moneylogy के अंदर कि हम आपको जो सर्विस दें आपको उससे फ़ायदा हो, आप खुश हो, ठीक है, आपको उससे आपकी भी ग्रोथ हो, मैं भी ग्रो करूं, आप भी ग्रो करो। ऐसा काम क्यों नहीं कर सकते यार? दुनिया भर में गाली देने की क्या ज़रूरत है? मैं अंडररेटेड हूँ, मैं ओवर रेटेड हूँ, मेरी मदद करो, मुझे देखो, मैं तो गरीब हूँ, ये सब क्या करते हो? बहुत चल रहा है आजकल यूट्यूब पे, एकदम नया नया चीज़ चल रही है यूट्यूब पे। तो बस मैं इस वीडियो को और ज़्यादा आगे नहीं खींचूंगा, बस यही तक मेरे कहने का मतलब था कि कोई ओवर रेटेड अंडर रेटेड नहीं होता। जितनी आप मेहनत करेंगे, जो आप काम करेंगे, आपको उसके हिसाब से ऊपर वाला रिवॉर्ड जरूर करता है। अच्छी मेहनत करें, ईमानदारी से काम करें, दूसरों की बुराइयां करना बंद करें, अपने काम पे फोकस करें, और मुझे पूरा यकीन है कि आप भी सक्सेसफुल होंगे। ठीक है, that's it for today. फिर बहुत जल्दी मुलाकात होगी किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए सीखते रहिए, कमाते रहिए, खुश रहिए।